Guys, इस वीडियो में हम लोग बात करते हैं स्विंग की, because हम लोग स्विंग पढ़ने वाले हैं। तो स्विंग क्या होता है सबसे पहले ये जान लेते हैं। What is Swing? Swing, Java Swing is an API to develop GUI और window based applications in Java. It is part of Oracle's Java Foundation Classes, JFC जिसे कहते हैं। ठीक है, तो ये स्विंग, स्विंग क्या है? स्विंग एक एपीआई है जो कि विंडो बेस्ड एप्लीकेशन या फिर ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस को डेवलप करने के काम आता है। यानी कि अगर आपको ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस डेवलप करना हो तो आप स्विंग का इस्तेमाल कर सकते हैं। मैं आपको बता दूं कि सिर्फ स्विंग नहीं, और भी एपीआई है जिसका यूज़ करके आप ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस का को डेवलप कर सकते हैं, लेकिन यहाँ हम लोग बेसिकली स्विंग को देखने वाले हैं। स्विंग जो है वो J D K one dot one जब आया था तब इसको लाया गया है। ये एक्सटेंडेड वर्जन है ए डब्ल्यू टी का। ए डब्ल्यू टी आप लोगों ने पढ़ा होगा, ए डब्ल्यू टी का playlist ऑलरेडी हमारे पास है। तो ए डब्ल्यू टी का एडवांस वर्जन आप कह सकते हैं स्विंग को। ठीक है, अब यहाँ एक लाइन ऊपर में लिखा है, it is part of Oracle's Java Foundation Classes. J D K one dot one जब आया तो Oracle's Java found Java Foundation Classes में इसको इंक्लूड किया गया स्विंग को। तो ऐसा नहीं है कि ए डब्ल्यू टी को नहीं किया गया, ए डब्ल्यू टी पहले से तो था ही 1995 में, उसको भी इसमें इंक्लूड किया गया था, यानी कि जे एफ सी में इंक्लूड किया गया। और भी है, जावा टू डी है, इस तरीके का और भी है, तो उतना डिटेल में हम लोग नहीं जाएंगे, बस इतना डेफिनेशन के लिए काफ़ी है। जैसे कि मैंने कहा कि ये इन्हेंस्ड वर्जन है ए डब्ल्यू टी का, यानी कि एडवांस वर्जन है ए डब्ल्यू टी का, ए डब्ल्यू टी का एक्सटेंडेड वर्जन आप कह सकते हैं स्विंग को। ये लाइट वेट है। ए डब्ल्यू टी क्या होता है? ए डब्ल्यू टी हैवी वेट होता है, लेकिन ये लाइट वेट है। अब लाइट वेट का मतलब क्या था? लाइट वेट का मतलब ये है कि ये प्लेटफॉर्म इंडिपेंडेंट है, यानी कि अगर आप चाहें तो जैसे कि आपने एक प्रोग्राम बनाया, एक एप्लीकेशन आपने बनाया, एक ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस बनाया विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में, तो वह जिस तरीके से वह आपको विंडोज़ ऑपरेटिंग सिस्टम में दिखाई दे रहा है उसी तरीके से आपको लिनक्स में भी दिखाई देगा, उसी तरीके से मैक में भी दिखाई देगा। दिखाई देगा मतलब उसका लुक, जैसे एक बटन बटन का जो डिज़ाइन आपको दिखाई दे रहा है विंडोज़ में, वही डिज़ाइन, वही लुक, वही फील आपको लिनक्स में भी मिलेगा, वही फील आपको मैक में भी मिलेगा। ठीक है, More components like radio button, इसमें आपको ए डब्ल्यू टी से कंपेयर करें इसको तो ए डब्ल्यू टी से ज़्यादा कंपोनेंट्स मिलते हैं। ए डब्ल्यू टी में रेडियो बटन नहीं है, लेकिन इसमें आपको रेडियो बटन मिलता है और भी बहुत कुछ है इसमें एक्स्ट्रा।
ठीक है, इसलिए तो इसको एडवांस वर्जन कहा जाता है AWT का। It follows MVC, ये MVC को फॉलो करता है। अगर आप स्विंग को यूज़ करना चाहते हैं तो आपको इंपोर्ट करना पड़ेगा स्विंग पैकेज को, जिसके लिए आपको लिखना है जावा एक्स डॉट स्विंग। ठीक है, ये तो हम लोग डिटेल में देख लेंगे कि किस तरीके से इसको इंपोर्ट करना है जब कोड करेंगे तब। ठीक है, तो ये है आपका स्विंग। ठीक है, और थोड़ा सा जानते हैं इसके बारे में। एक यूज़र है आपका और आपने एक प्रोग्राम लिखा हुआ है। हम लोग जानते हैं कि ये हमारा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है और यूज़र इसके थ्रू इंटरेक्ट करता है आपके कोड से, और ये हमारा ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस, यानी ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस जो होता है वो मीडिएटर का काम करता है between user and your application, your program. ठीक है, ओके, ये जो है ये आपका ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस है, लेकिन इस चीज़ को जो, इस चीज़ को डिज़ाइन आप जिस चीज़ से करते हैं उससे हम लोग कहते हैं स्विंग। जैसा कि मैंने कहा कि सिर्फ इसको डिज़ाइन करने का एकमात्र उपाय स्विंग नहीं है। स्विंग के अलावा आप A W T, A W T से भी कर सकते हैं। अभी जावा एफ एक्स चल रहा था, जावा एफ एक्स से भी आप कर सकते हैं। तो बट अभी हम लोग स्विंग पढ़ रहे हैं, इसलिए मैंने इसको स्विंग लिखा हुआ है। अगर आप AWT का मेरा playlist देखिएगा तो मैंने वहाँ AWT लिखा हुआ है। ठीक है, सो स्विंग का यूज़ करके आप इस ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस को डिज़ाइन कर सकते हैं। इस, ये जब पूरी तरीके से बन जाता है तो इसे हम लोग ग्राफिकल यूज़र इंटरफेस कहते हैं। लेकिन इसको डिज़ाइन करने के लिए जो चीज़ हम इस्तेमाल करते हैं उससे हम स्विंग कहते हैं। ठीक है, अब इसमें से जो एक एक चीज़ आपको दिखाई दे रहा है उसको हम लोग कहते हैं कंपोनेंट्स, स्विंग का कंपोनेंट। ये भी कंपोनेंट, ये जो यूज़र नेम आपको ये एरिया दिखाई दे रहा है इसको भी कंपोनेंट कहते हैं। ये जो बटन दिखाई दे रहा है लॉगिन बटन, इसको भी हम लोग कंपोनेंट कहते हैं। और इसे पासवर्ड का फील्ड है, इसे भी हम लोग कंपोनेंट कहते हैं। ठीक है, तो ये कंपोनेंट हो गया। लेकिन कंपोनेंट तो यहाँ एक टेक्निकल वर्ड आपको मिल रहा है, साथ में एक और टेक्निकल वर्ड हमारे पास है कंटेनर। अब कंटेनर क्या है? कंपोनेंट तो पता चल गया कि क्या है, कंटेनर क्या है? कंटेनर का मतलब हुआ कि जिसमें आप अपना कंपोनेंट रखेंगे। ठीक है, जैसे कि टेबल है आपका जिसमें आपने अपना लैपटॉप या कंप्यूटर रखा होगा, तो वो टेबल आपका कंटेनर है और उसके ऊपर आपने जो चीज़ें रखी हुई हैं, जैसे कि आपके टेबल के ऊपर में माउस होगा, बुक होगा, लैपटॉप होगा या फिर कंप्यूटर होगा, फिर जो भी चीज़ें वो सारी चीज़ें कंपोनेंट हैं और आपका टेबल कंटेनर है। ठीक है, सो जब भी आप प्रोग्राम करते हैं तो आपको सबसे पहले एक आवश्यकता पड़ती है कंटेनर की, बिकॉज अगर कंटेनर ही नहीं रहेगा तो उसमें आप कंपोनेंट को अरेंज कैसे करेंगे, कंपोनेंट को रखेंगे कैसे? अगर आपका टेबल ही नहीं है तो आप उसके ऊपर कंप्यूटर या फिर माउस को रखेंगे कैसे? ओके, सो ये सारी चीज़ें हैं इसमें। तो मुझे उम्मीद है कि कंपोनेंट और कंटेनर दोनों ही समझ में आया होगा। साथ में स्विंग यहाँ क्या रोल अदा करता है ये भी हमें समझ आया होगा, और स्विंग क्या है ये भी आपको समझ में आया होगा। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।